हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा तीन हिंदी की वर्कशीट हल करेंगे। उप विषय मीरा बहन और बाघ। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, नीचे कुछ जानवरों के नाम दिए गए हैं, डिब्बे में से उनकी बोलियां चुनकर लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर कुछ जानवर दिए गए हैं, आपको नीचे दिए गए डिब्बों में से नाम चुनकर इन जानवरों की बोली लिखनी है। क भैंस, भैंस की बोली होती है रंभाना। ख घोड़ा, घोड़ा की बोली होती है हिनहिनाना। ग हाथी, हाथी की बोली होती है चिंघाड़ना। घ बकरी, बकरी की बोली होती है मिमियाना। ड़ शेर, शेर की बोली होती है दहाड़ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। च बैल, बैल की बोली होती है डकारना। छ कुत्ता, कुत्ता की बोली होती है भौंकना। ज गधा, गधा की बोली होती है रेंकना। झ गाय, गाय की बोली होती है रंभाना। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, प्रश्न को पढ़कर आप इनका उत्तर एक वाक्य में देंगे। क प्रश्न, मीरा बहन का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका उत्तर लिखेंगे, मीरा बहन का जन्म इंग्लैंड में हुआ था। ख प्रश्न, मीरा बहन भारत आकर किसके साथ काम करने लगी? तो इसका उत्तर लिखेंगे, मीरा बहन भारत आकर गांधी जी के साथ काम करने लगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग प्रश्न, मीरा बहन का सारा समय किसमें बीतता था? तो इसका उत्तर लिखेंगे, मीरा बहन का बहुत सारा समय पालतू पशुओं की देखभाल में बीतता था। घ मीरा बहन के आश्रम का क्या नाम था? तो इसका उत्तर लिखेंगे, मीरा बहन के आश्रम का नाम गोपाल आश्रम था। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए। अब यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, आप इन शब्दों को पढ़कर इनसे वाक्य बनाकर यहाँ लिखेंगे। क जानवर, जानवर से वाक्य बनाएंगे। चिड़ियाघर में तरह तरह के जानवर देखने को मिलते हैं। ख गांव, गांव से वाक्य बनाएंगे। मेरा गांव उत्तर प्रदेश में है। ग बाघ, बाघ से वाक्य बनाएंगे। बाघ एक खतरनाक जानवर है।
घ, बकरी। बकरी से वाक्य बनाएंगे, बकरी एक पालतू पशु है। ड़, गाय। गाय से वाक्य बनाएंगे, गाय दूध देती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, गाय के बारे में पांच वाक्य लिखिए। अब यहाँ पर गाय के बारे में आपको पांच वाक्य लिखने हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ लिखा है क, गाय एक पालतू पशु है। ख, गाय का दूध बहुत पौष्टिक होता है। ग, गाय का स्वभाव सीधा और शांत होता है। घ, गाय के गोबर से उपले बनाए जाते हैं। ड़, गाय को गौ माता भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न पाँच, मुसीबत आने पर सब अपने अपने घर में छुप जाते हैं। नीचे दिए गए जानवर मुसीबत में कहाँ भागेंगे? उचित मिलान द्वारा स्पष्ट कीजिए। अब यहाँ पर जानवर और उनके छुपने के स्थान दिए गए हैं, तो यहाँ आपको जानवर का मिलान उसके सही छिपने के स्थान से करना है। क, कछुआ मुसीबत आने पर कहाँ भागता है? तालाब की ओर, तो कछुए का मिलान करेंगे तालाब से। ख, चिड़िया कहाँ छुपती है? घोंसले में, तो घोंसले से मिलान करेंगे। ग, चूहा। चूहा मुसीबत आने में कहाँ भागता है? बिल में, तो चूहे का मिलान बिल से करेंगे। घ, शेर। शेर कहाँ छुपता है? गुफा में, तो शेर का मिलान गुफा से करेंगे। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel KNOWLEDGE KINGDOM। Thank you.